हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ mawa की रेसिपी, जिसे आप आसान तरीके से घर में बना सकते हैं और इस मावे से आप अपने पसंद के अनुसार मिठाई बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने डेढ़ लीटर के आसपास मैंने इसमें दूध डाल दिया कढ़ाई में और दूध को क्या करेंगे कि इस तरह से हमें मिला लेना है इस तरह से, और इसके बाद जो है दूध में बढ़िया सा उबाल लाना है। तो मीडियम आंच को एकदम से तेज़ रखेंगे, तेज़ आंच पे करेंगे तो जल्दी बन कर के तैयार होगा। तो इस तरह से इसको चलाते रहेंगे और इसको हमें अच्छे से उबाल लाना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दूध में कितना बढ़िया सा उबाल आ चुका है। तो इसको इस तरह से मिक्स करते रहेंगे, अच्छे से इसको चलाते रहेंगे जिससे कि ये तले में चिपके नहीं और जो साइड साइड में दूध जो है चिपक रहा है कढ़ाई में, तो इसको भी छुड़ाते रहेंगे, नहीं तो क्या होगा कि बाद में ज़्यादा चिपक जाएगा ये और अजीब सा टेस्ट आ जाता है। इसलिए इसको हमें लगातार चलाते रहना है और नीचे में के तले में हमें चिपकाना नहीं है, नहीं तो ये जो mawa का टेस्ट है ख़राब आएगा। तो इसलिए इसको अच्छे से मिक्स करते रहेंगे और इसको इस तरह से मिलाते हुए हमें लगभग 10 से 15 मिनट तक पकाना है। तो तेज़ आंच पर मैंने इसको 15 मिनट तक पकाई हुई है और देख सकते हैं दूध काफ़ी कम हो चुका है, देख सकते हैं। तो इसको हमें फिर से इसको चारों तरफ से अच्छे से छुड़ाते हुए और अच्छे से दूध को पकाते जाना है। इसमें कुछ डालने का भी ज़रूरत नहीं है, हमें बस आंच को तेज़ रखेंगे और इसको मिलाते जाएंगे। इसको पकाते हुए क्या करेंगे कि आप किचन में कुछ दूसरा काम करते रहें ताकि वो काम भी होते रहे और बीच-बीच में इसको चलाते भी रहें। तो इस तरह से हमें अच्छे से इसको मिलाते जाना है और अच्छे से पकाना है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, फिर से इसको 10 मिनट तक पकाएंगे इस तरह से तेज़ आंच पे। तो देख सकते हैं यहाँ पर 10 मिनट हो चुके हैं और ये दूध जो है बहुत ही गाढ़ा हो चुका है, देख सकते हैं। तो अब यहाँ पर क्या करेंगे कि इसको छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, इसको लगातार चलाते जाएंगे, क्योंकि अगर छोड़ेंगे तो क्या होगा कि ये तले में बहुत ही जल्दी चिपकने लगता है और इस तरह से ये दूध के छींटे भी पड़ने लगते हैं। तो इस तरह से क्या करेंगे, चारों तरफ से अच्छे से छुड़ाते हुए हमें दूध को अच्छे से पूरा मिक्स करते जाना है। तो इस तरह से मिक्स करते हुए लगभग इसको 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और देख सकते हैं एकदम से ये गाढ़ा हो चुका है। तो अभी इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध है क्योंकि ये गीला है, तो इस तरह से इसको लगातार मिक्स करते हुए हमें इसको पकाना है जिससे कि ये एकदम से चिपके नहीं। अगर छोड़ेंगे तो तुरंत चिपक जाएगा। और ये देख सकते हैं पूरा एकदम से ये गाढ़ा हो चुका है। देखिए इस ये पका है कि नहीं पता करने के लिए क्या करना है कि जैसे इसको मिक्स करेंगे साइड साइड से घी जैसा छोड़ने लगता है, इससे पता चलता है कि ये एकदम से बढ़िया सा पक चुका है और एकदम से बढ़िया सा हेल्दी सा हमारा mawa जो है बन करके तैयार हो चुका है। तो देख सकते हैं कढ़ाई में चिपक रहा है, तो छुड़ाते हुए हमें इसको अच्छे से मिक्स करते जाना है और अच्छे से इसको हमें भून लेना है। जितना अच्छे से इसको भूनेंगे बढ़िया सा एकदम से ये टेस्टी बन करके तैयार होता है। और आप चाहें तो इसमें चीनी या फिर गुड़ ऐड कर सकते हैं, यहाँ पर डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर अभी कुछ भी नहीं डाल रही हूँ, सिर्फ इसको दूध से ही बना रही हूँ। तो इस तरह से देख सकते हैं mawa जो है बन करके तैयार हो चुका है।
और इसको क्या करेंगे कि
ठंडा होने के लिए रख देना है हमें। तो ठंडा होने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ये mawa बना करके तैयार की है। देखिए कितना बढ़िया हेल्दी ये mawa बन करके तैयार हो चुका है। ये सिर्फ दूध से ही बन करके तैयार होता है, इसलिए आप बाहर ख़रीदने जाएंगे तो बहुत ही महंगा मिलता है ये। तो यहाँ पर हमने यहाँ पर हेल्दी तरीके से बना करके तैयार की है। बाहर का पता नहीं कैसे बना करके रखते हैं, इसलिए घर में आसान तरीके से इस तरह से mawa बना करके तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने यहाँ पर बना करके तैयार कर ली है। तो चलिए इसको नाप करके देख लेते हैं कि ये कितना बन करके तैयार होता है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर क्या करी है कि एक कप ले ली है और कप में क्या करेंगे कि हमें डाल देना है कप में। तो देख सकते हैं यहाँ पर टोटल एक कप ये mawa जो है बन करके तैयार हुआ है, लगभग डेढ़ लीटर दूध से। दूध की क्वालिटी के हिसाब से कम या ज़्यादा हो सकता है, हो सकता है कि आप जो बनाएं तो थोड़ा ज़्यादा हो जाए या फिर कम भी हो सकता है। तो इस तरह से आप इस मावे को किसी भी मिठाई में भी डाल करके बना सकते हैं। इससे बहुत बढ़िया मिठाई में स्वाद आता है, बहुत टेस्टी बन करके तैयार होता है। तो इस मावे से मैंने यहाँ पर गुजिया बनाई है, होली स्पेशल गुजिया। तो इस तरह से हमने देख सकते हैं, इस तरह से ये जो गुजिया का स्टफिंग है मैंने इस मावे को डाल करके बनाई है, जो कि एकदम से बढ़िया टेस्टी बन करके तैयार हुआ है। ज़रूरी नहीं कि इस मावे से सिर्फ गुजिया ही बना करके तैयार करें, आप अपने हिसाब से किसी भी मिठाई को बना करके तैयार कर सकते हैं, जो कि एकदम से हेल्दी भी होगा और टेस्टी भी होगा। तो इस तरह से हमने यहाँ पर गुजिया बनाई हुई है इस मावे से। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चेक ज़रूर करिएगा। और वीडियो कैसी लगी या फिर गुजिया की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। Thank you.